अब है है आप अब में वेलकम बैक टु माइ चैनल अज हम लोकश देखेंगे वर इनगी के बारे में जो दीब्यमेंस के बहुती इंपोर्टेंट है यह जो फॉरेण की है वह क्या है वह हम लोग पहले वीडियो में देख चुके हैं अभी हम लोग लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सबसे एक रिक्वेस्ट है जो लोग मेरे चैनल पर नहीं वह सब चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा और वीडियो अच्छा लगए जो इसको लाइक शैब जरूर कीजिएगा चलिए वीडियो को शुरू करते हैं एक फॉरिंड की is a column in a table whose values match the values of a primary key column in another table मतलब दो टेबिल रहेंगे एक प्राइमरी की का टेबिल होगा और एक फॉरिंड की का टेबिल होगा ऐसा नहीं है कि एक ही टेबिल में हम लोग primary key और foreign key ले सकते हैं दो अलग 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 टेबिल में एक primary key रहेगा और एक foreign key रहेगा primary key से foreign key reference लेगा पर primary key always unique and not null होता है लेकिन foreign key में क्या है वो unique हो सकता है या नहीं भी हो सकता है और इसमें foreign key में हम लोग null value को accept करते हैं यह main कुछ difference है primary key और foreign key के अंदर foreign key always primary key से reference लेगा इसलिए इसको referential बोलते है and integrity का मतलब क्या है देखिए integrity मतलब जहाँ पर कहीं पर भी आप कोई भी value को search करो वो same रहना चाहिए इसको बोलते हैं integrity जिसमें value consistent रहेगा इसको अच्छे से समझने के लिए एक example लेते हैं मान लीजिए आप कहीं पर book करीदना जाते हैं तो जहां पर हम लोग हम लोग तो human हैं जहां पर हम लोगों को सबसे सस्ता कोई भी चीज मिलेगा वही हम लोग वही से हम लोग कोई भी चीज पर्चेस करते हैं तो अगर आप एक book को मान लीजिए CS का एक book खरीद लाए है local store से वहाँ पर देख रहे हैं कुछ books के price आपका 100 रुपए हैं पर जहां पर आपका book fair होता है वहाँ पर वह सेम book 90 रुपीज में हम लोगों को मिल रहा है और कहीं पर आप online पर चेक करोगे तो वही book आपको 150 में मिल रहा है तो हम लोग क्या करते है 90 रुपीज में जहां पर हम लोगों को book सस्ता मिल रहा है वहीं से हम लोग book को purchase करते हैं लेकिन यहाँ पर same book है but price यहाँ पर different है तो इसमें क्या है integrity जो है वो loss हो जा रहा है लेकिन आप मान लिजे आप एक college या फिर university या फिर आप कोई भी company में जा रहे हैं तो particular एक employee ID से य इसी person को अगर search करोगे तो वहाँ पर हम लोगों को data same दिखाना चाहिए मान लीजिए X नाम का कोई इंसान है जो CS department में काम करता है यह जो चीज है वो उसी company में अगर कहीं से भी आप पूछ लीजिए तो वो same ही बताएगा कि X इंसान आपका CS department में काम करता है यह जो same चीज है यहां पर integrity loss नहीं होना चाहिए यह तो book जहां पर मैं example दे रही हो इस book के लिए क्या है अलग-अलग जगा पर हलग-अलग इंसान के लिए अलग-अलग profit margin होता है यह depend करता है कौन से seller है कौन से vendor से यह book खरीद रहे है यह different different issue होता है हर एक person का अलग-अलग matter होता है लेकि उसका कोई integrity loss नहीं होना चाहिए इसलिए हम लोग database में integrity अगर loss नहीं हो इसलिए हम लोग इसको foreign ki को use करता है इसलिए हम लोग foreign की को referential integrity क्यों बोल रहे है क्योंकि database में कोई भी integrity loss ना हो इसलिए इसको अच्छे से एक example सा हम लोग समझते हैं लेखिए यहाँ पर two table है एक employee का table है और एक department का table है जिसमें यह जो employee id है यह आपका primary key है और यह जो eid है department table का यह है आपका foreign key देखिए employee id में हम लोगोंने data रखा है employee 1, employee 2, employee 3 and employee 4 करके जिसका नाम avcd है यह address यहाँ से बिलॉंग करता है कोलकता, दिल्ली, मुंबाई, हैजराबाद से बिलॉंग करता है यहाँ पर देखिए employee 1 जिसका id है वो IT department में काम करता है, मतलब a आपका इसी table से आपको पता चल रहा है second table से कि यह IT department में काम करता है employee 3 जिसका नाम है d वो आपका marketing department में काम कर रहा है और employee 4 मतलब e, यह जो employee e है वो आपका HR department में काम करता है और एक department है quality यहाँ पर हम लोगों ने कोई data इसको दिया नहीं है अभी देखिए एक table को manage करने के लिए हम लोगों को most important क्या है कोई भी अगर हम लोग data insert कर रहे है, delete कर रहे है या फिर update कर रहे है यह तीनों चीजे एक table के लिए most important है insert करना मतलब कोई भी new data हम लोग table में insert कर रहे है तो insert करते समय हम लोगों को primary की और foreign की का concept समझ में आना चाहिए उसके बाद ही हम लोग insert करेंगे delete मान लीजिए एक employee इस company को छोड़के दूसरे company में चला गया तो उसको data हम लोग नहीं रखेंगे तो उसको unnecessary हम लोग data को ज्यादा pressure नहीं देंगे इसलिए हम लोग उसको delete करेंगे और update करना क्या इसका अगर salary हो या फिर एक department से दूसरे department को हम लोग को employee को switch कर रहे है हमें एक primary की है और एक foreign की है तो उस time उस table के लिए पहले हम लोग employee table को लेते हैं इस table में अगर insert करेंगे, update करेंगे and delete करेंगे तो क्या कर सकते है या फिर कोई problem आ सकता है यह हम लोग देखेंगे लेकिन सबसे पहले यह देख लेते है इस table को क्या करते है, employee table को हम लोग base table बोलते हैं और यह जो foreign की table है इसको हम लोग referencing table बोलेंगे क्योंकि यह primary की से foreign की reference ले रहा है इसलिए इसको referencing table बोलेंगे यह जो base table है इस base table में अगर कोई भी data हम लोग अलग से insert करेंगे तो मान लीजे यहाँ पर एक data insert करेंगे कोई एक नया employee आया जिसका नाम है X वो आपके employee ID है उसका 5 और वो Delhi से बिलॉंग करता है तो यह जो imply है इस data को हम लोग क्या base table में insert कर सकते हैं क्योंकि देखिए यह जो data है इस data से इसका कोई लेना नहीं है अभी क्या है यह जो data हम लोग base table में insert कर रहे हैं उस table के लिए हम लोग को foreign की का data चेक करने की ज़रूरत नहीं है मतलब अगर हम लोग insert करेंगे base table में तो इसमें कोई problem हम लोग को नहीं आएगा हम लोग easily insert कर सकते हैं उसके बाद हम लोग यहाँ पर देंगे यह जो X employee है ओ अगर quality department में रहेगा तो हम लोग यहाँ पर लिखेंगे 5 जो employee ID है वो quality department में काम करता है ऐसा हम लोग लिख सकते हैं तो base table के लिए हम लोग कोई भी data अगर insert करेंगे तो हम लोग कोई भी problem नहीं आएगा अभी नेक देकिए हम लोग कोई भी data अगर delete करेंगे तो मान लीजे हम लोग यह 2 की data को 3 जो employee है वो Mumbai में जो रहता है D वो काम छोड़कर चला गया तो इसकी data को हम लोग अगर delete करेंगे तो क्या होगा delete करने से time हम लोग जब इस row को delete करेंगे तो यहाँ पर एक error show करेगा यह जो error show करेगा उस time क्या होगा यह दिखाएगा कि यह जो employee 3 है वो department table में as a foreign key की तरह काम कर रहा है यह department 3 में marketing department में है तो इसको delete करने से पहले यह data को पहले check कर लीजिए तो हम लोग उसको कैसे delete करेंगे एक तो है हम लोग सबसे पहले यह department table से 3 data को delete करेंगे उसके बाद base table में data को delete करेंगे तो क्या होगा यहाँ पर डिलीट करने से हम लोगों को डेटा डिलीट करने से प्रॉब्लम आ सकता है May be create problem May be क्यों लिखा देखिए 2 employee का जो row है वो देखिए यहाँ पर foreign key के table में नहीं है तो हम लोग इस 2 की डेटा को अगर डिलीट करेंगे तो base table से department table में कोई भी फरक नहीं पड़ेगा तो हम लोग 2 की data row को easily डिलीट कर सकते हैं बट जब भी कोई भी foreign key उस table में as a primary key की तरह या काम कर रहा है या फिर foreign key यहाँ पर इस table में है तो इसलिए यह 3 row को जब हम लोग डिलीट करेंगे तो उसमें problem आ सकता है इसलिए हम लोगों ने लिखा डिलीट करने से हम लोगों को may be problem create हो सकता है हर टाइम नहीं बट हो सकता है तो इसके लिए हम लोगों का solution क्या है अभी देखते है एक solution तो मैंने पहले बताया पहले department table से data को डिलीट कीजिए उसके बाद यह base table से 3D row को delete कीजिए उसके अलाव अभी क्या है हम लोग लिख सकता है अउन डिलीट कस्केट करेंगे तो यह row डिलीट हो जाएगा इसमें कोई main table में कोई फर्क नहीं पड़ेगा मतलब यह डिलीट डेटा आप लोगों कोई show नहीं करेगा या फिर हम लोग लिख सकते हैं अन डिलीट set null तो इसमें क्या होगा यह जो department table में यह जो employee का है यहां पर वो null हो जाएगा यहां पर हम लोग null value दे देंगे इसमें क्या हो सकता है यह जब हम लोग कि on delete set null करते हैं तो इसमें कभी-कभी problem हो सकता है क्योंकि देखिए यह employee id इस base table के लिए यह primary key है तो कभी-कभी ऐसा भी हो सकता है कि यह primary key और यह foreign key कभी-कभी primary key की तरह भी काम कर सकता है ऐसा नहीं है कि यह foreign key है इसलिए इस department में कोई primary key नहीं रहेगा इस department table में भी तो एक primary key रहेगा वो primary key foreign key को भी हम लोग ले सकते हैं तो उस time क्या होगा foreign key अगर primary key की तरह काम करेगा तो वहाँ पर हम लोग null value नहीं दे सकते तो उस time हम लोग वही करेंगे on delete cascade इससे क्या होगा? mail table में कोई भी फर्क नहीं पड़ेगा बट हम लोग का data delete हो जाएगा तो हम लोग बोल सकता है insert करने से base table में कोई problem नहीं आएगा बट delete करने से कभी कभी problem हो सकता है next आमरा आता है update अभी इसी base table में अगर कोई भी update करना है तो उसमें भी क्या problem आ सकता है? मान लिजे ये जो 4 employee है जिसका employee ID 4 है इसका employee ID change करके हम लोग को इसको 40 बनाना है तो ये जो 40 हम लोग अगर करेंगे तो इसमें क्या होगा base table में देखिए integrity data loss हो जाएगा क्यों? क्योंकि देखिए यहां पर अगर हम लोग इसको update करके 40 करेंगे बट इहां पर जो foreign की है इहां पर देखिए 4 employee HR department में काम करता है वो तो as it is रहेगा इसमें भी तो हम लोग update नहीं कर पाएंगे पहले हम लोग base table को समझ रहे हैं इसलिए अगर इसको 40 किया तो 40 करने से पहले हम लोग को देखना होगा ये जो 4 employee है वो foreign की table में है या नहीं अगर है तो उसको पहले update करना होगा उसके बाद ही हम लोग इसको update करेंगे तो इसमें भी update के time पे भी हम लोग बोल सकता है may be create problem may be create problem तो इसमें भी problem create हो सकता है लेकिन देखिए ये जो 2 employee है इसको अगर हम लोग 20 करेंगे तो इसमें क्या है 2 employee नहीं है department table में department table में 20 employee नहीं है तो इसको हम लोग easily update कर सकते है बट ये जो 4 employee है जिसका employee ID 4 है उसको अगर हम लोग 4 की जगा 40 करेंगे तो उसमें problem आ सकता है इसलिए update करते time भी हम लोगों को बहुत ही ध्यान से update करना होगा इसके लिए solution क्या है जैसे यहाँ पर delete लिका on delete cascade वैसे हम लोग on update cascade कर सकते हैं उसके बाद on delete की जगा हम लोग update अगर लिख देंगे update यहाँ पर अगर हम लोग लिख देंगे तो on update set null वो भी हो सकते हैं एक और extra है वो है अपका on update no action यह जो कुछ term है यह आपके database में inbuilt है आपके dbms में inbuilt होते हैं जो हम लोग sql query में लिखते हैं वो sql query में यह inbuilt होता है on delete cascade वो हम लोग delete के लिए use करते हैं और on update no action मतलब यह हम लोग update करेंगे बट इसमें department जो foreign key का table है उसमें कोई भी data का impact नहीं पड़ेगा delete के time भी हम लोग वो कर सकते हैं on delete no action तो यह तो कुछ base table के लिए है base table में क्या है insert करने से कोई problem नहीं हो सकता है बट delete and update इन दोनों को करने से हम लोगों के base table में impact पर सकता है तो वो delete और update जब हम लोग करेंगे तो बहुत ही धायन से हम लोगों को यह करना होगा अभी हते हैं हम लोग referencing table में मतलब foreign key के table में हम लोग अगर insert delete and update करेंगे तो उसमें क्या होगा अभी देखिए यह referencing table जो department है उसमें foreign key है उसमें अगर insert करेंगे तो क्या होगा जब भी हम लोग कोई insert करेंगे तो क्या होगा हम लोग कुछ भी अपने से insert नहीं कर सकते मान लीजिए यहां पर employee id 5 देते हैं जो quality department में काम करता है लेकिन यह 5 data हम लोग कहां से लेकर आए यह तो हम लोग के best table में तो कोई 5 employee id का कोई table है ही नहीं data है ही नहीं तो हम लोग यह खुद से यह नहीं दे सकते तो जब भी हम लोग referencing table में कोई भी insert करेंगे data तो सबसे पहले वो data best table में मौजूद होना चाहिए अगर मौजूद नहीं होगा तो हम लोग उसमें insert नहीं कर सकते तो insert करने से हम लोगों का violation हो सकता है तो इसमें data violet होगा तो हम लोग इसमें insert नहीं कर सकते अभी आता है delete अगर हम लोग base table में कोई भी data को delete करेंगे जैसे मान लीजे ये employee 1 जो IT department में है वो अभी काम नहीं कर रहा है तो उसमें हम लोग इस employee ID 1 को हम लोग delete कर सकते हैं इसमें कोई problem नहीं है कि ये अभी IT में था अभी employee छोड़ के चला गया इसलिए हम लोग IT department में कोई भी value को नहीं रख लेए यह पर हम लोग null value ले सकते हैं तो null रखके हम लोग इसको ऐसे छोड़ सकते हैं इसके लिए हम लोग को database table को देखने की जरूरत नहीं है तो इसका मतलब क्या है हम लोग अगर delete करेंगे referencing table में तो इसमें कोई problem नहीं होगा तो delete करने से हम लोग को कोई भी problem नहीं होगा no problem अभी next आता है क्या update यहाँ पर भी rules सेम है insert करने से जैसे हम लोग insert करता है SQL query में वही query लिख के हम लोग data को insert करेंगे delete करने से हम लोग ने वो बताया on delete cascade, on delete set null and on delete no action यह तीनो comment को लिख के हम लोग delete कर सकते हैं next आता है वो हमारा update अगर हम लोग referencing table में कुछ भी update करेंगे तो उसमें क्या होगा माल लेजे यह जो employee 3 है इसका employee ID हम लोग 30 कर रहे है 30 जो marketing department में है लेकिन यहां से हम लोग 30 को कैसे update कर सकते है क्योंकि यह तो base table से primary key से reference ले रहा है तो primary table में अगर कोई 30 data ही employee ID 30 होगा ही नहीं तो इसको हम लोग update कैसे करेंगे हम अपनी मर्जी से तो यहाँ पर employee ID 30 को update नहीं कर सकते या फिर 40 को 41 नहीं कर सकते क्योंकि यह base table से reference ले रहा है अगर base table में होगा जैसे insert के time हम लोग को data कुछ भी अपने मर्जी से insert नहीं कर सकते उसके लिए हम लोग को base table को check करना होगा उसी तरह से अगर हम लोग update भी करेंगे तो उसके लिए भी हम लोग को base table को check करना होगा अगर base table में कोई data नहीं होगा तो हम लोग यह खुद से update नहीं कर सकते हैं अपने मर्जी से 1 को हम लोग 21 नहीं कर सकते हैं 30 को 31, 30, 35 ऐसे कुछ भी हम लोग अपने से data नहीं दे सकते हैं तो यह जब update करेंगे तो भी यह हम लोग को problem create कर सकता है maybe create problem maybe क्यों देखिए हम लोग अगर यहाँ पर एक extra row को insert करेंगे जो आपका होगा cs का department या फिर आपका security का department अगर हम लोग इसको null छोड़के यह security अलग से एक department हम लोग अगर insert करेंगे तो इसमें कोई भी problem नहीं होगा क्योंकि हम लोग ऐसे company में कभी कभी ऐसे होता है कि हम लोग को security अलग से एक department बनाना है तो हम लोग अलग से एक security को कर लिख के एक department बना सकता है जिसमें कोई कौन सा employee काम कर रहा है वो भी हम लोग employee ID से देख सकते हैं तो उस time क्या होगा हम लोग के लिए update करने से कोई भी problem नहीं होगा इसलिए हम लोग यहाँ पर यह लिख रहे हैं may be create a problem तो कभी कभी problem create कर सकता है और कभी कभी problem create नहीं कर सकता है यह है primary key and foreign key के लिए कुछ differences foreign key को हम लोग जब use कर रहे हैं तो इसमें insert and update करने से problem हो सकता है बट delete करने से कोई problem नहीं है उसी तरह से हम लोग अगर base table में करेंगे तो insert करने से कोई problem नहीं है बट जब भी हम लोग update या फिर delete कर रहे हैं इसमें problem हो सकता है उसमें भी may be हम लोग use करता है may be क्यों वो मैंने बताया कभी कभी update या फिर delete करने से may be problem हो सकता है या फिर problem नहीं हो सकता है इसलिए हम लोग ये maybe word को use कर रहे है I hope आप लोगों को ये अच्छे से समझ में आया foreign key और primary key क्या है ये बहुत ही important एक topic है जो आपके interview में भी या फिर college, university, कोई भी competitive exam की तयारी कर रहे है उसमें आ सकता है the most important है आपको primary, foreign key को हम लोग referential integrity क्यों बोलते है वो आप लोग चमझिएगा क्योंकि हम लोग data consistency को loss नहीं होना देना चाते है इसलिए हम लोग foreign key को referential integrity बोलते है ये बहुत ही important एक topic है आपके DBMS कर लिए I hope आपको अच्छे से समझ में आया फिर भी इसके related अगर कोई भी query हो या फिर कोई भी problem हो तब नीचे मुझे comment section में बता सकते है मैं आप लोग की problem को solve करनी की पूरी कोसिस करूंगी वीडियो अच्छा लएगे तो इसको like, share and subscribe जरूर कर दीजेगा मिलते हैं next video में बाबाई